तोड़ी नीचे हो रही बहुत जादा गर्मी और बारिश के भी कोई चांस मुझे दिखने ही रही इधर कजाल हटा हुआ इधर कजाल मेहटा देती हूं थोड़ा सा बहुत गर्मी हो यह नीचे हूं मस्की सोच रही हूं यह गुलाब तोड़ो मैशालला हो प्यारा लग रहा है मुझे ऐसे तो यह चार पती का है लेगा तोड़ लेते हूं पर यह प्रेज की सफाई तो मैंने उपर कभी क्लीन नहीं थी है नीचे का जूए स्टेंड होता है इसको निकाला है तो अज बनेगी करेले की सब्जी प्याव है करेले दुले रखे है के सब मैं धो दिया इसका प्रेज को ज़ब में अंदर के टूर्स होते हैं सब दो दिया है अब तरीज की सपाई हो गी आज हम कर रहे हैं नहीं प्रिज की सफाई वह जदर साफ कर दिया है, और दिखाई अधर साफ कर दिया है तो यह रहा टेप और इसका इसमाल मैं करूंगी कर दिया है नहीं मैंने यह रहा है यह सबसी का डिपा जो टूर गया है और यह मिलने रहा है हमारी पुरानी मशीन अपनी पुरानी पुरानी पूर्ज है और इसका डिपा जो विमने भोल से गजी सब्ढ़ा हमें पुम्स आप लिए करें कर दे अपनी जो बहा है हैं जोब पिला बती है इचार जाने में चलांगा तब लगा दिया है है यह क्या रख दिया अब भिलन इसको लगाएं यह वारा डिपा नामान जा रहा है यह सब आटे का डिपा है यह बॉटक्स है हमारी और यह कोल्डिंग कल आई थी महमान रहे थे हमारे यह सब देखिए यह सारी बोतल जुए है आप जमजम किये यह बटर का है यह गलाब जल है और यहां पर एंडे वगरा रखने के लिए यहां का एक हमारा बॉक्स और टूट गया है तो हमानी फ्रेज बस काम चला हो गया तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इतनी पुरानी धुरानी फ्रेज ठेकने वाली कबाड आप लोग सोच रहे होंगे तो सही सोच रहे हैं कि वह अगुझे पराँ से प्रेज है। वो पवार जैसे ही दिखती है। आपके यादें होती है कुछ चीज़ें आपकी यादें जुड़ी होती है। आपके प्राइटें तो दॉते हमारे फुरेज कंवारेके दूगारी है। Whoa, बिलकुल बेखा, मतलब,, वह खराब हो रही ह Audio नहीं आटा सरती है बुह अच्छा हो खत रही है बहुत अच्छा काम करनें बहुत अच्छा आज कम करेका नियन्जीं को इतनी खराब हो रही है अतनी जल्दी जल्दी खराब हो जा रही है और कि मैं क्या ही बता हूं लेकिन जब तक उससे काम चल रहा है अगर हमारी नई फ्रेज आ भी जाएगी आ नहीं जाएगी बड़कि आएगे इंशाला बस अगर वह आ भी गई ना नई नई फ्रेज तब ही पुरानी फ्रेज को जोना बिलकुन नहीं अटाएंगे उसको में बहुत अच्छी कूलिंग करती है तो प्लीज तो कुछ चीजों से ना वह यादे जोड़ी होती है विसले भी हम उसको नहीं हटाएंगे अगर हमारी नहीं आ गई तब भी तो चड़ाने जा रहे है चावाल शाम के चावल और ताइम हो रहा है करीब 8 तोड़ा देड से पक नहीं के बनाया है यह तो पुद बनाया करो समझी को बनाया करो अब तुमें आना चाइए बनाना आइसे पढ़ा जाता जन्गर्मन आइसे पढ़ा जाता जन्गर्मन कैसे पढ़ा जाता तुम्हें क्या बदा हो रहा है पहले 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 दूसरा आई से तुमने कैसे चलो प्रेयर करवाँ खड़ी ओ प्रेयर कराओ जुनेरा कैसे किया आता इसने करो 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 अच्छा करो तुम भी करो बीजा आउंडाय से फृम जो जो चाओ तो हमें करें संने जाए र擊inek ंरी में इन जाल माद indic dell कför यह भी वें लिसेल्ट ड्रूश अई नहीं, जान गर्मन प्रेर प्रे से प्रेकिव बश भैसन आप right जो जीते गाओ प्रे कि वालात मात जाता, एंडरी उची ने मुझे लाते मालाता बहाँ है आलो भरे पराठे यहां पर त्यारी हो रही ही अलू भरे पराठे बनने की लिती है पराथा रेड़ी हो गया अगल का अभी जबनी मुखण में धूली है मैंने कपड़े और में चारी में उपर फेलाने आज बहुत सुबस बारिश होई माशाला से और इस टाम हल्दोग के अलकिल की रवफ है चलो कपड़े फेला देते हैं अगर बारिश होगी तो फिर से उठ खाने भी आड़ जाएंगे इनको कपड़े फैल गया हावा बहुत अच्छी चल रहे तो इंशाला सूखी जाएंगे सारे कपड़े चलिया नीचे चलता है मौसम बहुत अच्छा हो रहा है लाइए क्या लेकर आई आप धर आईए अंदर चाट देखें वाव टिक्की है य अच्छी कर आई है और आज हम रख मारी पड़ी है पताया हुई यहां पर बना रही हूं परवल की सबसी प्राइपरवल यह जो प्राइपरवल नहीं बंगते बहुत टेस्टी लगते हैं तो शाम करटेनर आज यह बन रहा है और इसके साथ साथ बन रही है यह लौकी की प्राइदे बन कर देती हूं इकास में बन करते दियों कश्णी डाला हैं अबस जबसे इससे पहले वेने औडया अल डाला और में प्यास रदी और लाल मिट्च के वाली सुख् 성क्य बूसर और नमक और उसके बाद ये फरवल लग्स कर दीजिए और आज कल व्लॉग मेरे दो दिन बाद आ रहे हैं आपको बताए देते हूं कि मेरी आइसाइड आपको पता है जैसे की बहुत वीक है तो मुझे एडिटिंग करने बहुत जादा प्रॉब्लम होती है कि मेरी आपको में बहुत जाद दर्द होता है इसकी वजह से मैंने थोड़ा मैंने थोड़ा अपने से दूर करने की कोशिश की है कि मैं कम एडिटिंग करूं इसलिए शायद इसी वजह से मेरे व्लॉग्स हो दो दिन या तेन दिन बाद भी आ रहे हैं तो प्लीज देख लेन मेरे व्लॉग्स भी सब्सक्राइब भी कर दिजिए का चैनल को थोड़ी दिक्कत होती है लेकिन अब मैं व्लॉगिंग करने लगी हूँ इंशायला तो आपको मेरे व्लॉग्स को मिलें ऐसा तो बिलकुल नहीं हो सकता कि आपको मेरे व्लॉग्स ना मिलें वो इंशायला आपसे अपने नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए खुश रही है और दुआ में आद रखिए और बहुत सारी दुआ में साथ अपने लॉस को दीजिए जावद अपने बहुत दाद ख्याल रखिएगा लाफेज